बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों उसके बाद आप स्लाइड शो पे क्लिक कीजिए, उसके बाद आप फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके इस तरह से दोस्तों आप जो है स्लाइड को रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने laptop या कंप्यूटर में, ठीक है। किसी भी स्क्रीन रिकॉर्डर का यूज कर सकते हैं और मैं यही कहूँगा कि आप ओबीएस का यूज करें और इस तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए जो है वीडियो रिकॉर्ड करके और फिर वीडियो बना करके आप चैनल पे अपलोड करेंगे। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि सरकारी जॉब न्यूज़ वाला यूट्यूब चैनल कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कैसे वीडियो बनाना है, कैसे क्या करना है, सारा कुछ दोस्तों कंप्लीट इस वीडियो में जानकारी दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल EdTech Mitra. तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है पावर पॉइंट में एक टेम्पलेट बना लेना है। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा मेहनत लगेगा, उसके बाद आपको जो है विशेष मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगा, बस आपको कॉपी पेस्ट करना है और बस वीडियो रिकॉर्ड करके जो है आप उसे एडिट करके अपने चैनल पे डाल लेना है, ठीक है। तो टेम्पलेट बनाना दोस्तों आपको पहले मैं आपको सिखा देता हूँ, उसके बाद बाकी चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। टेम्पलेट कैसे बनाना है पावर पॉइंट में, तो आप दोस्तों अपने जो है laptop या कंप्यूटर में जो है पावर पॉइंट को ओपन कर लीजिए। दोस्तों पावर पॉइंट ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू स्लाइड, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और एक ब्लैंक स्लाइड ले लीजिए। उसके बाद दोस्तों ये आप इस पर राइट क्लिक कीजिए, ठीक है, इस स्लाइड के ऊपर राइट क्लिक कीजिए। उसके बाद फॉर्मेट बैकग्राउंड में आप क्लिक कीजिए। फॉर्मेट बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ मिल जाता है पिक्चर एंड टेक्सचर फिल, आप इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मिल जाएगा आपको लिखा हुआ ऑनलाइन, आप इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको जो है एक ऑनलाइन जो है फ़ोटो सर्च कर लेना है, जॉब न्यूज लिख करके, ठीक है, और एंटर कर दीजिए। और यहाँ से दोस्तों आपको जो है कोई एक इमेज जो आपको पसंद आ जाए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक जो है फ़ोटो इसमें से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये वाला, और यहाँ से मैं इंसर्ट करा देता हूँ और इसे मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इंसर्ट पे क्लिक कर लेना है और शेप पे क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको एक रेक्टेंगल शेप ले लेना है और इसके ऊपर दोस्तों आपको जो है इस तरह से ड्रॉ कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों फॉर्मेट टैब में आपको ये जो है शेप फिल मिल जाता है। यहाँ से आपको जो सबसे नीचे वाला जो शेप होगा ये वाला, आप ये वाला इसमें शेप फिल कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसके ऊपर आप राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट शेप में जाइए। उसके बाद यहाँ से इसके ट्रांसपेरेंसी दोस्तों और भी ज़्यादा कम कर लीजिए, कुछ इतना, ठीक है।
और इसे आप क्लोज कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको एक चीज़ और करना है कि ये जो आपने शेप फिल करवाया है इसमें आपको जो है शेप आउटलाइन लगाना है। तो यहाँ पे मैं येलो कलर का लगा लेता हूँ और दोस्तों यहाँ से आपको जो है शेप का विड्थ भी आपको बढ़ा लेना है कुछ इस तरह से। इस तरह से जो है बॉर्डर इसमें लगा लेना है, ठीक है, बस हो गया। इंसर्ट पे क्लिक कीजिए, पिक्चर पे क्लिक कीजिए। पिक्चर में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपने laptop या कंप्यूटर में जहां भी आपने जो है अपना लोगो रखा है वो आप इंसर्ट करा लीजिए, ठीक है, कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों ये देखिए इसे जो है अब हमें राउंड शेप में इसे क्रॉप करना होगा, तो क्रॉप में जाएंगे और शेप, ठीक है, क्रॉप शेप में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग जो है रेक्टेंगल क्रॉप शेप से इसे इस तरह से क्रॉप कर लेंगे और इसकी साइज को छोटा करके आप इसे इस कॉर्नर में रख लेंगे, ठीक है, इतना हो गया। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि फाइल पे क्लिक कर लेना है, एक्सपोर्ट पे क्लिक कर लेना है, चेंज फाइल टाइप पे क्लिक कर लेना है, पीएनजी आपको जो है फाइल टाइप सेलेक्ट करना है, डबल क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आप इसको जो है डेस्कटॉप के ऊपर सेव कर दीजिए और जस्ट this one पे क्लिक करके इसे जो है जी फाइल में इंसर्ट करा लीजिए। अब दोस्तों कंट्रोल एन से जो है नया स्लाइड लीजिए, ठीक है, वापस, और ये जो आपने बनाया है ये वाला पहले वाला, इसे दोस्तों आप क्या कीजिए क्लोज कर दीजिए, ठीक है। चलिए नया स्लाइड में हम लोग आ गए हैं। अब दोस्तों बहुत ही ध्यान से आपको देखना है क्योंकि अब मैं थोड़ा सा बारीकी से आपको सिखाऊंगा, ठीक है। अब जो मैं सिखा रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों फिर से आप जो है एक ब्लैंक स्लाइड लीजिए और ऊपर वाली स्लाइड को आप जो है डिलीट कर दीजिए, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि व्यू पे क्लिक कर लेना है, क्योंकि अब दोस्तों हम लोग टेम्पलेट बनाएंगे तो व्यू में जाएंगे और उसके बाद स्लाइड मास्टर में जाएंगे। स्लाइड मास्टर में आने के बाद ही दोस्तों हम लोग जो है सारी चीज़ें करेंगे, ताकि ये जो टेम्पलेट हमारा बन जाएगा तो इससे फ़ायदा होगा कि ये जो अभी हम बना रहे हैं ये हमें बार-बार बनाने की ज़रूरत नहीं होगा, सिर्फ एक बार मेहनत करना होगा, फिर आपको मेहनत ज़्यादा नहीं करना होगा। इसलिए दोस्तों हम लोग जो है यहाँ पे टेम्पलेट बना करके उसे ही डेली यूज करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं आप इस तरह से आप माउस से सेलेक्ट कीजिए और डिलीट की से डिलीट कर दीजिए, ये बिल्कुल ब्लैंक पेज हो जाता है। उसके बाद आप क्या करना है कि दोस्तों आप इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट बैकग्राउंड पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ मिल जाएगा पिक्चर और टेक्सचर फिल, आप इससे सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ मिलेगा आपको फाइल, फाइल के ऊपर क्लिक कर लीजिए।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डेस्कटॉप पे आना है और ये जो हमने दोस्तों बैकग्राउंड बना के रखा है इसे आप सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको इंसर्ट में क्लिक करके बैकग्राउंड को आपको इंसर्ट करा लेना है। तो आपको क्या करना है, इंसर्ट में आना है और वर्ड आर्ट पे क्लिक कीजिए और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप जो है वाइट वर्ड आर्ट ले लीजिए और यहाँ पे दोस्तों आप टाइप कर लीजिए employment news. Employment news type करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इससे जो है इस तरह से वो सही पोजीशन में रख लेना है। और सही पोजीशन में रखने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, होम में आना है ताकि दोस्तों हम लोग इस फॉन्ट को जो है फॉर्मेट कर सके। ठीक है, तो यहाँ से आप कलर जो है वाइट ही रहने दीजिए और यहाँ से दोस्तों आप अपना पसंद का जो भी फॉन्ट यूज करना चाहें आप अपने पसंद का फॉन्ट यहाँ से यूज कर लेंगे। ठीक है, कुछ इस तरह से, और इसे आप सही जगह पे रख लेंगे। ठीक है, अब आप इधर साइड में क्लिक कर दीजिए। इतना हो जाने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है कि आपको स्लाइड मास्टर में आना है। स्लाइड मास्टर में रहते हुए दोस्तों आपको यहाँ क्लिक करना है, इंसर्ट प्लेस होल्डर, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मिल जाएगा आपको टेक्स्ट, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए और दोस्तों आपको यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करा लेना है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए जो भी टेक्स्ट है इसके बीच में क्लिक कीजिए, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कीजिए और इसे डिलीट कर दीजिए। ठीक है, डिलीट कर लेने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, होम में आना है। होम में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से जो है बुलेट्स नन कर लेना है और यहाँ से आपको जो है अपने पसंद का फॉन्ट जो है यहाँ पे लगा लेना है। ठीक है, जो भी आप देना चाहें आप दे सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से अलाइनमेंट टेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद आपको इसे मिडिल कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है मंथ और यहाँ पे टाइप कर लेना है 2021। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप इस टेक्स्ट को सेलेक्ट कीजिए और इसका जो है साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर लीजिए इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों आपका को क्या करना है, ये फॉन्ट का कलर यहाँ से आपको वाइट रख लेना है कुछ इस तरह से। इसे आप चाहें तो बोल्ड भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। अब दोस्तों आपको क्या करना है, वापस से आपको स्लाइड मास्टर में आना है। उसके बाद फिर से दोस्तों आपको इंसर्ट प्लेस होल्डर में आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको मिलेगा टेक्स्ट, आपको टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेना है और आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एक टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट करा लेना है और इस पे आप क्लिक कीजिए, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको डिलीट करके इन सभी टेक्स्ट को डिलीट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों वापस से होम में आना है। इस फॉन्ट को फॉर्मेट करने के लिए पहले कलर देंगे वाइट यहाँ से। उसके बाद आप अपने पसंद का जो भी फॉन्ट लगाना चाहें आप यहाँ से लगा सकते हैं। इसे बोल्ड कर सकते हैं, इसकी अलाइनमेंट को मिडिल कर सकते हैं। ठीक है, कुछ इस तरह से। और इसका दोस्तों बुलेट जो है आप चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। इसकी साइज भी चाहें तो आप दोस्तों इस तरह से बढ़ा सकते हैं। जॉब टाइटल यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिख लेंगे और साइड में क्लिक कर देंगे। दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कीजिए, इस टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर यहाँ पे क्लिक कीजिए और कंट्रोल डी से इसकी एक डुप्लीकेट बना लेंगे और इसको दोस्तों आपको यहाँ पे रख लेना है। और ये जो है जॉब टाइटल के लिए आपको यहाँ से एक टेक्स्ट बॉक्स इस तरह से बना लेना है। और दोस्तों आपको इसमें क्या करना है, ये जो बुलेट्स है इसे आपको नन कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप कर लेना है। अब दोस्तों आपको इतना कर लेने के बाद आपको क्या करना है, इसको आप सेलेक्ट कीजिए, एनिमेशन को ओपन कीजिए, ठीक है, एनिमेशन टैब पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको एनिमेशन पेन इधर ओपन कर लेना है। एनिमेशन पेन ओपन होने के बाद दोस्तों इसमें आपको पहले एक एनिमेशन लगाना होगा, फ्लाई इन एनिमेशन, ठीक है। तो इस तरह से हमने लगाया है। तो इसे आपको क्या करना है, आपको इसमें कर लेना है फ्रॉम लेफ्ट, ताकि ये इधर से आएगा। ओके, चलिए अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो टेक्स्ट बॉक्स है आप इसे सेलेक्ट कीजिए और इसको क्या कर लेना है, इसमें भी आपको एक एनिमेशन लगाना है फ्लाई इन, ठीक है, कुछ इस तरह से। और इसमें आपको इफेक्ट ऑप्शन में आना है और इसे कर देंगे दोस्तों आप फ्रॉम राइट, ठीक है। तो ये इधर से आएगा, इधर से आएगा और ये इधर से आएगा। टेक्स्ट बॉक्स है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ आना है ऐड एनिमेशन में और यहाँ से दोस्तों आपको एक और एनिमेशन इसमें ऐड करा लेना है ब्रश कलर, ठीक है। ब्रश कलर एनिमेशन ऐड कराने के बाद दोस्तों आपको ये जो स्टार्ट ऑन क्लिक है इसे आपको कर लेना है आफ्टर प्रीवियस और इसमें थोड़ा सा आप डिले रख लीजिए, ठीक है, 50 सेकेंड तक का रख लीजिए। और यहाँ दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। उसके बाद इफेक्ट ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिल जाएगा टेक्स्ट कलर के लिए ऑप्शन। उसके बाद मोर कलर में जाएंगे, स्टैंडर्ड में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग जो है येलो कलर ले लेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। इसमें दोस्तों आपको 50 रख लेना है, ठीक है, और यहाँ से आपको ओके कर देना है ताकि ये जो है इस तरह से शो होगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों अब जो है मैं यहाँ पे पहले क्लिक कर लेता हूँ, उसके बाद आपको जो है एनिमेशन प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए पहले ये इधर से आएगा, फिर ये इधर से आएगा और फिर ये जो है आपको, अब आपको क्या कर लेना है दोस्तों, इसे जो है आपको क्लोज कर देना है एनिमेशन पेन को। अब आपको क्या कर लेना है, इन दोनों टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट कीजिए इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे माउस पॉइंटर को रखिए, यानी इस लाइन से जो है थोड़ा सा ऊपर, और यहाँ पे क्लिक करते हुए इन दोनों टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों कंट्रोल डी से इसकी डुप्लीकेट बना लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और फिर एक और डुप्लीकेट बना लेंगे, एक और बना लेंगे, एक और बना लेंगे, ठीक है, एक और बना लेंगे इस तरह से, ठीक है। अब इसमें दोस्तों लिखा हुआ है जॉब टाइटल। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें बस क्या कर लेना है, इसमें आपको लिख लेना है पोस्ट, आपको इसमें लिख लेना है पोस्ट, इसमें लिख लेना है दोस्तों आपको लास्ट डेट, इसमें लिख लेना है दोस्तों आपको लास्ट डेट के जगह पे आपको इसमें लिख लेना है एज लिमिट। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको बस लिख लेना है फीस और इसमें दे देना है सैलरी, सैलरी, ठीक है। और बाकी चीज़ें आप इसमें भी जो है चेंजिंग कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे जॉब टाइटल है तो यहाँ पे आपको जो है इसे कॉपी कीजिए और जॉब टाइटल के जगह पे आप यहाँ पे पोस्ट, और यहाँ से दोस्तों आपको क्या कर लेना है, कंट्रोल सी से कॉपी और इसमें जॉब टाइटल के जगह पे लिख दीजिए लास्ट डेट, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ से एज लिमिट की जगह पे इसे आप कॉपी कर लीजिए और जॉब टाइटल के जगह पे इसे पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों फीस है कि एग्ज़ाम में जो है फीस कितना लगने वाला है, तो आप इसे जो है कॉपी पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ से दोस्तों आपको सैलरी कॉपी कीजिए और यहाँ से आपको जो है पेस्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। चलिए बस इतना ही दोस्तों, आपको फर्स्ट टाइम मेहनत लगेगा, बाकी आपको बार बार मेहनत नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो है व्यू में आते हैं और नॉर्मल में क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारा फॉर्मेट बन गया है। अब आप इसको जो है कहीं पे सेव करके रख लेंगे इस टेम्पलेट को, और फिर जब भी भी वीडियो बनाना होगा सिर्फ आपको क्या करना होगा, सिर्फ आप यहाँ पे क्लिक करते जाएंगे तो ये इस तरह से टेम्पलेट बना बनाया मिल जाएगा। ऊपर वाले को मैं डिलीट कर देता हूँ, तो ये जो है टेम्पलेट बना बनाया मिल जाएगा। अब आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है जॉब टाइटल, यहाँ पे post, last date, age limit और फीस और सैलरी यहाँ पे आप टाइप कर लेंगे। उस और दोस्तों आपको बहुत सारे इंटरनेट पे ऐसी वेबसाइट मिल जाएगा जहाँ से एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आप उठा सकते हैं और वहाँ से उठा के यहाँ पे बस आपको कौन सी वैकेंसी आई है, यानी जॉब टाइटल क्या है, जैसे एसएससी, रेलवे, एमटीएस, सीजीएल, जो भी चीज़ें हैं वो आप जॉब टाइटल यहाँ डाल देंगे। कितनी पोस्ट है यानी उसकी जो सीट है कितना है वो आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देंगे इंटरनेट से। लास्ट डेट कब तक है यानी कब से स्टार्ट हुआ है, कब तक लास्ट डेट है, ये दोनों डेट आप यहाँ पे डाल देंगे। एज लिमिट यहाँ पे आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फीस डाल देंगे कि हाँ भाई इसके लिए जो है ओबीसी के लिए इतना है, जनरल के लिए इतना है, इस तरह से सारी चीज़ें आप यहाँ पे डाल देंगे। और उसका जो है पे स्केल क्या है या सैलरी क्या रहेगा वो सारा कुछ आपको डाल देना है। तो, तो इस तरह से आप आठ दस स्लाइड में इस तरह से बना लेंगे। तो दोस्तों ये सारा कुछ हमने जो है कॉपी पेस्ट कर लिया है और ये आप देख सकते हैं कि ये सारा चीज़ दोस्तों मैंने जो है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम से जो है ये कॉपी पेस्ट किया है, ठीक है। सारा इन्फॉर्मेशन आपको इस तरह से यहाँ से उठाना है और भी बहुत सारी वेबसाइट है जहाँ से आप ये सारे जो है जानकारी आप ले सकते हैं, ठीक है। इस तरह से जो है अलग अलग सीट के लिए जो भी अभी हाल फिलहाल में जो जो फॉर्म भराया जा सकता है वो सारी जानकारी आप यहाँ से जो है इस तरह से कॉपी पेस्ट करेंगे, ठीक है। और इस तरह से आपको जो है इस टेम्पलेट में बस आपको कॉपी पेस्ट करना होगा, ठीक है। तो टेम्पलेट बनाने में बस आपको एक बार मेहनत लगता है, उसके बाद सिर्फ आपको यहाँ पे ये जो है कॉपी पेस्ट कर लेना है। और इसकी साइज वगैरह अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप ये आराम से जो है यहाँ से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों उसके बाद आप स्लाइड शो पे क्लिक कीजिए, उसके बाद आप फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके इस तरह से दोस्तों आप जो है स्लाइड को रिकॉर्ड कर सकते हैं अपने laptop या कंप्यूटर में, ठीक है। किसी भी स्क्रीन रिकॉर्डर का यूज कर सकते हैं और मैं यही कहूँगा कि आप ओबीएस का यूज करें और इस तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए जो है वीडियो रिकॉर्ड करके और फिर वीडियो बना करके आप चैनल पे अपलोड करेंगे। और दोस्तों अगर आपका एजुकेशनल यूट्यूब चैनल है जहां पे आप जो है प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करवाते हैं, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ वाली वीडियो बना करके आप अपना सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हैं, आप अपने यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पे दोस्तों नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाए, क्योंकि दोस्तों मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए इस चैनल पे लेकर के आता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।